हँलो दोस्तों सुपागत है आपका अपने चैनल S peaceqpard में और मेह अलीथी तो आप स ooh akspard में बननी जा रहे है बहुत छी टेस्टी सा रायता जो टेस्टी तो ही सब में हल्दी भी बहुत है तो आज बनाएंगे हम माखाने का रहे तो चली बनाना स्टाइट करते हैं तो यहां पर राइता बनाने के लिए हमने लिए है दो कटोड़ी दाही और जो दाही है न दूस्तो, गाड़ा है, ताजा है, एक कटोड़ी लिया हमने माखाना और मखाना देखिए इस तरीके का बड़ी पीसिस का होना चाहिए सोफ्ट होता है इस तरीके का मखाना और साथ ही हम लेंगे यहाँ पर काली मिर्च, नमग हरी मिर्च बारी कटी हुई थोड़ा सब होना हुआ जीरा और साथ में ताजा हरा धनिया तो चली सबसे पहले हमने करना किया है यहाँ पर जो हमारे मखाने हैं इनको हम रोस्ट कर लेंगे तो चलते हैं गैस की तरफ तो यहाँ गैस पर मैंने एक पैन रख दिया है गैस को हम यहाँ पर स्टार्ट कर लेते हैं तो जो हमारे मखाने हैं न दोस्तों उन्हें हम रोस्ट करेंगे बिना घी के मतलब कि उन्हें हमें सिर्फ ऐसे ही रोस्ट करना है तो जो मखाने होते हैं कई बार होता क्या है कि हमारे पास पड़े होते हैं और वो पड़े-पड़े सीम से जाते हैं तो रोस्ट करने से जो हमारे मखाने होते हैं, वो काफी क्रंची हो जाते हैं, क्रंची हो जाते हैं, तो देखिए अभी ये बिल्कूल इस तरीके से हैं, तूट नहीं रहे हैं, और जब ये क्रंची हो जाएंगे ना, तो बस हाथ में लेते हैं, थोड़ा सा प्रेस करती हैं, आसानी से फूट जाएंगे क्रंची हो जाएंगे तो इन्हें दो मिनट के लिए हम अच्छे से रोस्ट कर लेते हैं तो दो मिनट हो गए हैं इनको रोस्ट करते करते आपको दिखाती हूँ तो इस तरीक से हम दबाएंगे न तो यह बिल्कुल इस तरीक से चूरा हो जागा यानि कि हमारी जो मखाने हैं वो बहुत अच्छे से सिख गए हैं, रोस्ट हो गए हैं तो यहाँ पर गयस को बंद कर देते हैं और अब जलते हैं बनाते हैं राइता तो यहाँ पर जो दई है न तो इसको देखिए मत लेंगे यह मैंने छोटी सी मत नहीं लिए है तो इस तरीके से आप दई को अच्छे से फैट लें देखिए कितना अच्छा गाड़ा दई हमारा तो चलिए अब इसमें डाल देते हैं हमारे कुछ मसाले तो सबसे पहले में इसमें डाली हूँ आधा जम्मच नमक और इसमें डालेंगे ताजी कुटी काली मिर्च और साथ ही इसमें हम डाल देंगे बिलकुल बारी कटी हुई ताजी हरी मिर्चे और अब हम इसमें डालने वाले हैं ताजा भुना हुआ जीरा पाउडर इससे जो रायते में फ्लेवर आतना बहुत मास आता है और अब हमारे मखाने कुछ मखानों को हम इस तरीके से क्रेश करके डाल देंगे दो चार मखाने ऐसे डाल दीजिए बाकी जो मखाने है न उनको आप ऐसे ही दई में डाल तो बहुत ही बड़िया और बहुत ही हेल्दी रायता है ये दोस्तों और आपको अगर वीडियो मेरी पसंद आ रही है तो वीडियो को आप लाइक करें कमेंट करें शेयर करें और चैनल पे अगर नए हैं तो फटा फट से चैनल को भी आप सब्सक्राइब कर लें इजी और क्विक बन जाने वाली रैस्पीस को देखने के लिए तो देखें कितना मस लग रहा है हमारा रायता और फटा फट से बन करके तैयार भी हो गया खीर तो अपने खाई होगी मा खाने की क्या अपने कभी रायता बनाया है अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा है तो बन देखें कितना सुन्दर लग रहा है जितना सुन्दर ये दिख रहा है न उतना ही ज़्यादा ये खाने में डिलीस यासा टेस्टी है बहुत ही बड़ी है इसका टेस्ट है तो देखें दोस्तों तैयार हो गया हमारा रायता आप भी बनाए और मुझे बताए और हाँ दोस् बाल प्रूह करना लोगा तेक ही जाया जभी एप।